हेलो फ्रेंड्स, इस दिवाली हम बनाने वाले हैं सिर्फ पाँच मिनट में बिना गैस जलाए ये oreo roll, जिसे खाकर सब सिर्फ आपकी तारीफ़ ही करेंगे। बहुत ही टेस्टी और बहुत आसान सी रेसिपी है, तो बस बिना देर किए हुए फटाफट से स्टार्ट कर लेते हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सब लोगों का कीवी की फरमाइश कुकिंग चैनल में। Oreo Rolls बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे यहाँ पर Oreo biscuit. तो मैंने ये टू बड़े वाले पैकेट यूज़ किए हैं। एक पैकेट मैंने वनीला का यूज़ किया है और एक पैकेट मैंने यहाँ पर चॉकलेट बिस्किट का यूज़ किया है। चाहे तो यहाँ पर सिर्फ वनीला फ्लेवर के बिस्किट भी यूज़ कर सकते हैं या फिर चाहे तो सिर्फ चॉकलेट बिस्किट का भी यूज़ कर सकते हैं। अब सबसे पहले क्या कर लेना है हमें, इनकी क्रीम को हमें सेपरेट करना है। तो मैं यहाँ पे एक बाउल में सारी क्रीम निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही आसानी से इस तरह से निकल जाएगी और बिस्किट यहाँ पर दूसरे वाले बाउल में डालती जाती हूँ। ये देखिए इस तरह से यहाँ पे मैंने सारी क्रीम निकाल ली है। अब इस क्रीम को स्पून से हमें अच्छे से मैश कर लेना है इस तरह से। अब यहाँ पे हम डालेंगे दो बड़े चम्मच दूध। तो ये गरम दूध है, इसमें मैंने केसर पहले से डाल के रखी थी। ये फ्लेवर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ, पर अगर केसर आप नहीं भी डालना चाहते हैं तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। पर दूध यहाँ पर हमें गर्म ही डालना है, जिससे कि जो हमारी क्रीम है वो अच्छे से मेल्ट हो जाएगी। क्रीम को दूध के साथ हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से। अब इसमें हम डालेंगे एक कप डेसिकेटेड कोकोनट। चाहे तो यहाँ पे फ्रेश कोकोनट का भी हम यूज़ कर सकते हैं। वन फोर्थ कप डालूँगी यहाँ पे पाउडर शुगर, क्योंकि बिस्किट यहाँ पर मीठे होते हैं इसलिए शुगर का हमें कम ही यूज़ करना है। थोड़े से डालूँगी यहाँ पे कटे हुए बादाम, थोड़े से कटे हुए काजू डालूँगी। अपने पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स हम यहाँ पर ऐड कर सकते हैं, चाहे तो ड्राई फ्रूट को हम यहाँ पर स्किप भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को यहाँ पर अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ा-थोड़ा करके हमें ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पर दूध डालना है। तो इसमें दो या तीन चम्मच ही दूध डाला जाएगा, ज़्यादा इसमें दूध नहीं डाला जाएगा। पहले हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब मैं इसमें पहले एक चम्मच दूध डाल रही हूँ, उसके बाद इसे अच्छे से मिलाऊंगी। दूध यहाँ पर हमें गर्म ही यूज़ करना है, ठंडे दूध का यूज़ यहाँ पर हमें नहीं करना है। दूध डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यहाँ पे मैं थोड़ा सा, बिल्कुल बहुत थोड़ा सा यहाँ पर फूड कलर डाल रही हूँ। यहाँ पे मैं ऑरेंज फूड कलर डाल रही हूँ। अपनी पसंद का कोई भी फूड कलर डाल सकते हैं या फिर अगर नहीं भी डालना चाहेंगे तो इसे स्किप कर सकते हैं। और साथ ही यहाँ पर एक चम्मच में घी डाल दूँगी। घी से इसका टेस्ट और इन्हेंस हो जाएगा और इसकी सेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी। घी डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है हमें। और ये देखिए थोड़ा सा हाथ से मैं इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूँ और ये कुछ इस तरह से हो जाएगा। तो ये रोल्स की फिलिंग हमारी तैयार हो गई है।
इसे रख देते हैं हम साइड और यहाँ पर मैंने बिस्किट्स ले लिए हैं ये। अब क्या कर लेना है, बिस्किट को हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से तोड़ लेना है। बहुत ज़्यादा छोटे नहीं करने हैं, एक दो दो पीस इनके कर लेने हैं। अब इसे डालेंगे हम मिक्सर ग्राइंडर में और इनका बिल्कुल बारीक सा पाउडर हम बनाकर तैयार कर लेंगे। पाउडर बनाते टाइम हमें कुछ भी नहीं डालना है इसमें, सिर्फ इन्हीं का पाउडर हमें बना लेना है। और ये देखिए हमारा इस तरह से पाउडर बिल्कुल बनकर तैयार हो गया। एकदम फाइन पाउडर होना चाहिए ये। ये देखिए इसे एक दूसरे बाउल में हम ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब इसमें डालूंगी मैं एक चम्मच घी। घी यहाँ पर हम इसीलिए डाल रहे हैं ताकि इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और जो रोल की आउटर लेयर होगी उसमें बहुत ही अच्छी शाइन आएगी। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पर दूध डाला है, सिर्फ दो चम्मच मैंने यहाँ पे दूध डाला है और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। इसका हमें एक आटा टाइप का लगाना है, जैसे हम रोटी बनाने का आटा लगाते हैं ना, उस तरह का हमें इसे आटा लगा लेना है। दूध यहाँ पे हम ज़रूरत के हिसाब से ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा गीला हमें नहीं करना है इसे और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं चाहिए। तो ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे हम दूध डालेंगे। अब मैं इसे हाथ से अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ और एक डो टाइप का लगा लेती हूँ। ये देखिए बिल्कुल हमें इस तरह का चाहिए, पर अभी ये बहुत ज़्यादा स्टिकी है तो मैं हल्का सा इसमें घी डालूंगी और इसे अच्छे से एडजस्ट कर लूँगी। थोड़ा सा ही मैंने यहाँ पर घी यूज़ किया है। ये देखिए बिल्कुल हमें इस तरह का ही चाहिए, बिल्कुल आटे की लोई की तरह। ये देखिए जैसा आटा होता है ना, ये बिल्कुल इस तरह से हो गया है, बिल्कुल चिपक नहीं रहा है हाथ में। हमें बिल्कुल इसी तरह का चाहिए, इसे बिल्कुल भी गीला हमें नहीं करना है और बहुत ज़्यादा हार्ड भी इसे नहीं रखना है। अब मैंने यहाँ पे एक बटर पेपर लगा लिया है, इसको मैंने घी से अच्छे से ग्रीस कर लिया है। अब इस पे ये मिश्रण रखेंगे जो हमने बिस्किट का बनाया है। इसे अच्छे से मैंने गोल कर लिया है, बिल्कुल आटे की लोई की तरह, ये देखिए। और मैंने यहाँ पे बेलन लिया है, इसको भी मैंने हल्का सा घी लगाकर ग्रीस कर लिया था। हल्के हल्के हाथों से बेलन से बेलते जाएंगे और चारों तरफ से इस तरह से इसे सेट करते जाएंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरह से बेलना है और एक बार सेट कर देना है ऐसे। अब इतना करने के बाद अब यहाँ पर हम इसे हाथों से बढ़ाएंगे, इस तरह से दबा दबा कर अच्छे से हम इसे पूरे में फैला लेंगे। आउटर लेयर जो होगी रोल की वो हम अपने हिसाब से मोटी या पतली रख सकते हैं। अगर ज़्यादा चॉकलेटी खाना पसंद है तो हम इसे मोटा भी कर सकते हैं, अगर नहीं तो हम इसे थिन भी रख सकते हैं। इस तरह से बस हमें ऐसे एडजस्ट करते जाना है। और ये देखिए मैंने यहाँ पर इसको इतना पतला बनाया है, अगर चाहिए तो इसे मोटा भी कर सकते हैं और पतला भी रख सकते हैं। ये देखिए मैंने बस इसे इतना बनाया है, रोटी से थोड़ा सा मोटा यहाँ पर मैंने इसे बनाया है। अब जो हमने फिलिंग तैयार की थी ना, उसको हम ले लेंगे और इस तरह से हाथों से हम रोल करेंगे ऐसे। और यहाँ पर जो सेंटर है इसमें हम यहाँ पर इसको रखेंगे इस तरह से और इसे हाथों से मैं अच्छे से एडजस्ट कर देती हूँ। ये देखिए बिल्कुल ऐसे। अब इसे हमें करना है रोल। तो रोल करने के लिए हमें इसे क्या करना है, बटर पेपर के साथ ही हम इसे इस तरह से रोल करेंगे। बहुत ही हल्के हल्के हाथों से करेंगे क्योंकि अभी ये फ्रेश है, इसीलिए ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है। अगर हम डायरेक्ट ही इसे रोल करेंगे तो ये टूट जाएगा और हमें बहुत प्रॉब्लम होगी।
हमें रोल करने में, इसीलिए डायरेक्ट नहीं करना है हमें इसे रोल। बटर पेपर के साथ ही देखिए इस तरह से हम हल्के हल्के हाथों से इसे रोल करते जाएँगे। ये देखिए बहुत ही आसान है ये। इस तरह से बिल्कुल अच्छे से हमें रोल कर देना है। ये देखिए बिल्कुल ऐसे हो गया ना कितने आराम से रोल। अब ये जो साइड वाले पोर्शन है ना, इन्हें हल्का सा स्टिक कर देंगे हम, ऐसे करके शेप दे देंगे बस। और इसे वापस से हम ऐसे रोल करके, ये देखिए बिल्कुल जैसे हम चॉकलेट रोल कर देते हैं ना ट्विस्ट वाली, बिल्कुल ऐसे ही इसे रोल करके और दोनों साइड से हमें ट्विस्ट करके अब क्या कर लेना है, इसको हमें दो घंटे के लिए फ्रिज में सेट होने के लिए रख देना है। चाहे तो रूम टेम्परेचर पे भी रख सकते हैं, पर उसके लिए तीन चार घंटे लगेंगे और फ्रिज में रखेंगे तो जल्दी हो जाएगा और बहुत ही बढ़िया सेट हो जाएगा। तो मैं इसे दो घंटे के लिए सेट होने रख देती हूँ।
तो दो।
दो घंटे हो गए हैं, रोल को मैंने फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और ये देखिए कितना बढ़िया ये सेट हो गया है। ओपन कर लेते हैं इसको। ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है ये देखने में, एकदम परफेक्ट सेट हुआ है ये। अब इसके पीस कट कर लेते हैं। तो पहले मैं ये साइड वाले पीस हटा दूंगी और इसे हल्के हल्के हाथों से एक अच्छे से नाइफ के साथ जो शार्प हो उससे ऐसे हम पीसेस कट कर लेंगे इसके। अभी ये थोड़ा सा हार्ड रहेगा क्योंकि हमने इसे फ्रिज से निकाला है, थोड़ी देर बाद ये अपने आप नॉर्मल हो जाएगा। पीसेस बड़े छोटे आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया सी हमारी oreo roll बनकर तैयार हो गई। पाँच मिनट में ही इतनी बढ़िया सी मिठाई बनकर तैयार हो गई है। तो इस दिवाली आप भी इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना। और हमने गैस भी नहीं जलाई, कोई भी मेहनत नहीं की, बहुत ही टेस्टी लगती है ये खाने में। जो भी कोई खाएगा आपकी सिर्फ तारीफ ही करेगा। तो भाई देर किस बात की, फटाफट से इस दिवाली को ट्राई कीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Bye bye, thank you.